Hello Indian football fans, ISL TRANSFERMARKET के नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। तो पहली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Chennaiyin FC फैंस के लिए। तो सुनने में आ रहा है कि Chennaiyin FC ने इंटरेस्ट दिखाया है 32 year old Nigerian striker Daniel Chima Chukwu को साइन करने के लिए। तो मैं आप सभी को बता दूं कि करंटली वो jamshedpurfc के लिए खेल रहे हैं और उन्होंने ये सीज़न jamshedpurfc के लिए 18 मैचेस खेला है, जिनमें कि उन्होंने 6 गोल मारा है और एक असिस्ट प्रोवाइड किया है। और अगर Chennaiyin FC इनको साइन कर लेती है नेक्स्ट सीज़न के लिए तो एक हिसाब से काफ़ी अच्छी साइनिंग होगी Chennaiyin FC के लिए। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Kerala Blasters के डिफेंसिव मिडफील्डर Jeakson Singh से रिलेटेड। तो सुनने में आ रहा है कि Mumbai City FC ने काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्ट दिखाया है Jeakson Singh को साइन करने के लिए और करंटली Jeakson Singh को उतना ज़्यादा गेम टाइम भी नहीं मिल रहा है Kerala Blasters में, तो मोस्ट प्रोबेबली वो नेक्स्ट सीज़न Kerala Blasters के लिए नहीं खेलेंगे और अभी से Mumbai City FC जुट गई है Jeakson Singh को साइन करने के लिए। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है FC Goa के अटैकर नोआ सदोई से रिलेटेड। तो अभी अभी सुनने में आ रहा है कि नोआ नेक्स्ट सीज़न शायद से FC Goa के साथ कंटिन्यू नहीं करेंगे और Kerala Blasters ने इनिशियल टॉक स्टार्ट कर दिया है नोआ सदोई को साइन करने के लिए। और ये भी सुनने में आ रहा है कि Kerala Blasters नोआ को मल्टी ईयर डील पे साइन करना चाहती है। अब देखने वाली बात रहेगी कि नेक्स्ट सीज़न नोआ सदोई किस क्लब के लिए खेलते हैं। अगली बड़ी अपडेट निकल के आ रही है Kerala Blasters के फॉरेन डिफेंडर लेस्कोविक से रिलेटेड। तो सुनने में आ रहा है कि Kerala Blasters उनके साथ नेक्स्ट सीज़न कंटिन्यू नहीं करना चाहते हैं और इसलिए वो उनका कॉन्ट्रैक्ट एक्सटेंड नहीं करेंगे नेक्स्ट सीज़न। और आप सब भी कमेंट करके बताइए कि किस ISL क्लब को मार्को लेस्कोविक को साइन करना चाहिए नेक्स्ट सीज़न के लिए। अगली अपडेट जो निकल के आ रही है वो एक हिसाब से हम कह सकते हैं कि बैड न्यूज़ है Mumbai City FC फैंस के लिए। तो सुनने में आ रहा है कि आइकर गौरट सेना और आयुष शिकारा, जो कि Mumbai City FC के दोनों ही फॉरवर्ड्स थे, वो इंजर्ड हो चुके हैं और उनको नी इंजरी हुई है और मेरे हिसाब से वो पूरे सीज़न के लिए आउट हो चुके हैं दोनों ही प्लेयर। अब देखने वाली बात रहेगी कि इनके जगह Mumbai City FC किसको अब स्ट्राइकर खिलाती है। और जहाँ तक बात है दियास की, तो वो भी अभी करंटली दिख नहीं रहे हैं, हालांकि उन्हें इंजरी हुई थी, लेकिन अभी अभी मार्कस ने कंफर्म किया है कि उनकी इंजरी उन्होंने रिकवर कर ली है और शायद से हमें नेक्स्ट नेक्स्ट गेम में Mumbai City FC के दियाज एज अ स्ट्राइकर खेलते हुए दिखाई दे सकते हैं। तो दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हो तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि अब से और रोज़ रेगुलर वीडियो आने वाली है Indian Football ट्रांसफ़र से रिलेटेड और Indian Football से रिलेटेड। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल नोटिफिकेशन को भी ज़रूर से ऑन कर दें ताकि आप सभी को हमारे हर वीडियोस की नोटिफिकेशंस मिलती रहें।